विपक्ष का दावा है कि BJP की वॉशिंग मशीन 24 घंटे काम करती है। कोई भी नेता कितने ही संगीन मामले में ही क्यों ना फंस गया हो, BJP के नेता उसे भ्रष्ट, देशद्रोही तक बता दें, लेकिन जैसे ही वो BJP में आता है पाक साफ हो जाता है। चुनाव करीब हो तो BJP की वॉशिंग मशीन कुछ ज्यादा ही तेजी से काम करने लगती है। सुबह जिसे देश विरोधी बताया जाता है, शाम को उसे गले भी लगा लिया जाता है। बस उस व्यक्ति के अंदर चुनाव जीतने या जिताने की क्षमता होनी चाहिए। मतलब है चाहे वो किसी की जान लेने, अपहरण, रंगदारी, नक्सली कनेक्शन या किसी दूसरे संगीन आरोप के घेरे में ही क्यों ना हो, अगर सीट मिल सकती है तो दाग अच्छे होते हैं और BJP या उसके साथ तो ये दाग धुलने में भी ज्यादा समय नहीं लगता है। विपक्ष जमकर धज्जियां उड़ा रहा है और अब सवाल पूछ रहा है कि क्या अब BJP देशद्रोह के आरोपी के लिए प्रचार करेगी? तो आखिर क्यों बुरी तरह घिरी BJP, क्यों उठ रहे हैं ऐसे सवाल? इसी पर हम अपनी इस रिपोर्ट में करने जा रहे हैं बात। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। Bihar में चार सीटों पर होने जा रहे विधानसभा उपचुनाव को लेकर सियासी सरगर्मियां तेज हैं। हर कोई चुनाव की तैयारियों में लगा है और हर दल जीत का सपना सजाए हुए है। इसी के चलते जेडीयू ने कुछ ऐसा फैसला ले लिया जिससे BJP भी घिर गई है। अब BJP गुस्से में तो है, लेकिन कुछ भी बोल नहीं पा रही है क्योंकि बात सहयोगी की है। BJP अच्छे से जानती है कि इस समय पहले ही नीतीश को चुखड़े उखड़े हैं। ऐसे में अगर जेडीयू के किसी फैसले का BJP ने विरोध कर दिया तो कहीं ऐसा ना हो कि जेडीयू BJP से नाता ही तोड़ दे, और अगर ऐसा हुआ तो इसका असर यहीं तक सीमित नहीं रहेगा, दिल्ली तक होगा। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिर जेडीयू के किस फैसले से BJP घिर गई है और क्यों विपक्ष सवाल पूछ रहा है। दरअसल जिस Manorama Devi के घर पर कुछ महीने पहले NIA की रेड पड़ी थी, जिन पर देशद्रोही होने के आरोप लगे थे, नक्सलियों के साथ कनेक्शन के आरोप लगे थे, वो Manorama Devi अब जेडीयू की टिकट पर चुनाव लड़ने जा रही हैं। जेडीयू ने उन्हें बेलागंज सीट से उम्मीदवार बनाया है और हैरानी की बात यह है कि यह फैसला सर्वसम्मति से लिया गया है। NDA के नेताओं की बाकायदा एक बैठक हुई जिसमें जेडीयू के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष संजय कुमार झा और BJP के साथ साथ हम लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के नेता भी शामिल हुए थे। और उसी बैठक में ये फैसला लिया गया और बैठक के बाद जैसे ही Nitish Kumar ने मनोरमा यादव के नाम का ऐलान किया, विपक्ष हमलावर हो गया। हर तरफ चर्चा हो रही है कि NDA को सिर्फ जिताऊ उम्मीदवार से मतलब है, अब चाहे वो अपराधी ही क्यों ना हो, ये तो फिर भी आरोपी है। सवाल उठ रहे हैं कि क्या अब डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी इनके लिए प्रचार करेंगे? क्या BJP के दिग्गज मनोरमा के लिए वोट मांगने जाएंगे? अब ये सवाल क्यों उठ रहे हैं, इसके लिए हमें थोड़ा पीछे जाना होगा। आपको याद होगा अभी सितंबर महीने में ही Bihar में नक्सलियों से संबंधों के चलते जेडीयू की पूर्व एमएलसी Manorama Devi के घर NIA ने छापेमारी की थी। गया और भभुआ में उनके और उनसे जुड़े लोगों के कुल पांच ठिकानों पर यह कार्रवाई हुई। NIA को शक था कि Manorama Devi नक्सलियों को हथियार और पैसे मुहैया करवाती हैं।
छापेमारी में चार करोड़ से ज्यादा की नकदी, हथियार और कई दस्तावेज भी बरामद हुए। NIA की टीम सुबह चार बजे से ही Manorama Devi के गया स्थित आवास पर मौजूद थी। लगभग 20 घंटे तक चली इस छापेमारी में NIA को कई अहम सुराग हाथ लगे थे। सूत्रों के मुताबिक घर से इतनी नकदी बरामद हुई कि उसे गिनने के लिए मशीनें तक मंगानी पड़ी। बाद में NIA ने बताया कि कुल चार करोड़ तीन लाख रुपए नगद, दस अलग-अलग तरह के हथियार, कई दस्तावेज, pen drive, mobile, tablet, laptop और अन्य कई इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जब्त किए गए हैं। यानी मनोरमा पर नक्सलियों के साथ संबंध होने का शक जताया गया, देशद्रोही का आरोप भी मनोरमा पर लग गया था। ऐसे में अब जब मनोरमा को टिकट मिला तो सवाल उठने लगे कि क्या अब BJP इस कैंडिडेट के लिए प्रचार करेगी, जबकि ये छापेमारी केंद्र के इशारे पर ही तो हुई होगी, क्योंकि NIA तो केंद्रीय जांच एजेंसी है। Bihar की Manorama Devi जदयू की पूर्व एमएलसी हैं। नक्सली कनेक्शन सामने आया था। NIA की छापेमारी में यह भी सामने आया था कि Manorama Devi का नक्सली कनेक्शन भी है, बरामद हथियार नक्सलियों को सप्लाई करने के लिए ही रखे गए थे। इसकी जानकारी खुद NIA ने अपने प्रेस रिलीज में दी थी। और अब इस पूरी जानकारी के बाद जब यह खबर आती है दो महीने बाद कि मनोरमा को उपचुनाव में टिकट दिया गया है जेडीयू से, तो अब आरोप लग रहे हैं कि अगर कोई आम इंसान के घर से इतना रुपया और हथियार बरामद होते तो वो आज जेल में होता, लेकिन सीएम Nitish Kumar ने इन्हें टिकट से नवाजने का काम किया है। और आम आदमी तो छोड़िए, विपक्ष का कोई नेता होता, दिग्गज नेता होता तो खुद BJP और जेडीयू हल्ला मचा रहे होते, लेकिन अब वही BJP नेता Manorama Devi के लिए प्रचार प्रसार करेंगे। Manorama Devi कोई साधारण परिवार से नहीं है, इनके स्वर्गीय पति के साथ साथ बेटे पर भी आपराधिक मुकदमा दर्ज है। लालू यादव राज में बिंदा यादव का गया जिले में दबदबा था। बेटे भी गाड़ी से चलने के दौरान साइड नहीं देने वाले को गोली मार देते थे। Manorama Devi के पति बिंदी यादव पर ठेकेदार बनने के साथ साथ आपराधिक आरोप के भी दाग लगे। गया जिले में इनके आतंक से सभी भयक्रांत थे। Manorama Devi का पति बिंदी यादव पर नक्सली को हथियार सप्लाई करने सहित देशद्रोह का भी आरोप लगा था। इस मामले में पांच साल की जेल भी हुई थी, लेकिन पहुंच और पैरवी के कारण जेल से बाहर आ गया। बिंदी यादव पर मर्डर, किडनैपिंग सहित सत्रह मामले दर्ज थे। जेल से बाहर आने के बाद अपनी आतंक की बदौलत करोड़पति बन गया और अकूत संपत्ति बनाई। हालांकि अपनी राजनीतिक करियर में ज्यादा ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाए। 2001 में बिंदी यादव जिला परिषद का अध्यक्ष बने और यहीं से Manorama Devi का राजनीतिक करियर शुरू हुआ। प्रखंड प्रमुख से लेकर विधायक तक का सफर उन्होंने तय किया। 2001 में ही Manorama Devi गया जिले के मोहनपुर की प्रखंड प्रमुख बनी थी। Manorama Devi के पति के राजद से अच्छे संबंध थे, इसलिए Manorama Devi 2003 से 2009 तक आरजेडी से एमएलसी रही। 2015 से 2021 तक जदयू की विधान पार्षद रही। बिंदी यादव ने भी दो बार विधानसभा चुनाव लड़ा। 2005 में निर्दलीय और 2010 में आरजेडी के टिकट पर मैदान में उतरे, लेकिन दोनों बार हार का सामना करना पड़ा।
बिंदी यादव का 2020 में निधन हो गया। Manorama Devi के बेटे रॉकी यादव पर भी कई गंभीर आरोप लगे। जान लेने के मामले में सजा भी हो चुकी है। ये वही रॉकी यादव है जो लैंड रोवर जैसी महंगी कार से चलने के शौकीन है, साइड नहीं देने वाले की जान ले लेते हैं। एक मीडिया रिपोर्ट में बताया गया था कि रॉकी यादव अपने पिता के नक्शे कदम पर चल रहे हैं। रॉकी यादव रोडरेज मामले में सजा काट रहा है। खैर, Manorama Devi की बात करें तो कभी राजद और इसके बाद जदयू का दामन थाम कर वो चलती रही, लेकिन 2016 में एमएलसी रहते हुए घर से शराब मिली तो जदयू ने निलंबित कर दिया। इस मामले में Manorama Devi जेल भी गई थी। हालांकि 2020 में जदयू ने फिर से उन्हें उम्मीदवार बनाया था। अब एक बार फिर से Manorama Devi पर जदयू ने विश्वास जताया है। विधानसभा उपचुनाव में बेलागंज से अपना उम्मीदवार बना दिया है। तो बेलागंज में Manorama Devi का सामना राजद प्रत्याशी सुरेंद्र यादव के पुत्र विश्वनाथ कुमार से होगा। तो अब देखना होगा कि इस बार Manorama Devi अपनी इस परीक्षा में सफल हो पाती हैं या फिर असफलता मिलती है। आपको बता दें कि Bihar में चार विधानसभा सीट पर उपचुनाव होने हैं। इसमें तरारी, रामगढ़, बेलागंज और इमामगंज शामिल है और तेरह नवंबर को इन चारों सीटों पर वोटिंग होनी है। अब जिस तरह से जेडीयू की तरफ से इन्हें उम्मीदवार बनाया गया है उसको लेकर जानकार दावा कर रहे हैं कि क्योंकि इनके कनेक्शंस हैं नक्सलियों के साथ, क्योंकि इनका दबदबा है उस इलाके में, वहां पर लोग खौफ खाते हैं Manorama Devi और उनके परिवार से, इसलिए इन्हें उम्मीदवार बनाया गया, जिससे किसान दाम दंड भेद किसी भी तरह से बस ये सीट जेडीयू के खाते में आ जाए। खैर, अब वजह जो भी हो, फिलहाल BJP बुरी तरह घिर गई है और सवाल जेडीयू से ज्यादा BJP पर उठ रहे हैं कि BJP इस मामले में चुप्पी साधे हुए क्यों बैठी है। तो अब इस रिपोर्ट को लेकर आपका क्या कहना है, हमें आप कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।